Hello friends, welcome back to my channel Rasoi Ki Duniya. दोस्तों, आज हम बनाएंगे मार्केट जैसा मक्की के आटे का नाचोस। ये नाचोस खाने में तो काफ़ी crispy होती है, साथ ही आप इसे बनाकर महीने भर स्टोर कर सकते हैं, जिसे आप कभी भी खा सकते हैं या बच्चों को दे सकते हैं। तो चलिए देखते हैं इसके इंग्रेडिएंट्स। इसके लिए मैंने एक कप मक्की का आटा लिया है और आधा कप मैदा लिया है। मैदे की जगह आप गेहूं का आटा ले सकते हैं। अगर आप घर पे अपने लिए बना रहे हैं तो गेहूं का आटा इस्तेमाल करें। और उसमें थोड़ी सी हल्दी डाल देंगे, लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे, मिक्स हर्ब डाल देंगे। मिक्स हर्ब्स ऑप्शनल है, आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। और ये हमने भुने जीरे का पाउडर ले लिया है और थोड़ा सा सॉल्ट ले लिया है, थोड़ा सा हमने मस्टर्ड ऑयल लिया है। आप इसकी जगह कोई भी कुकिंग ऑयल ले सकते हैं। तेल को आटे में अच्छी तरह से मिला लेना है। खूब अच्छी तरह से इसमें मिलाने के बाद हम गर्म पानी से इसका डो बनाएंगे। पानी को हमने पहले से ही गर्म कर लिया था। ठंडे पानी से बनाएंगे तो थोड़ा फटने का डर होता है, इसलिए हम गर्म पानी का इस्तेमाल करेंगे। इसे थोड़ा दम लगाते हुए नीट करेंगे ताकि काफ़ी सॉफ्ट हो जाए, तो हम अच्छी तरह से नाचोस बना सकें। अब इसे हम पाँच से सात मिनट के लिए कवर करके रख देंगे और वापस से इसे पाँच सात मिनट होने के बाद से नीट करेंगे। थोड़ा सा दम लगा के नीट करेंगे ताकि अच्छी तरह से सॉफ्ट हो जाए। आटा हमारा बहुत ज़्यादा नहीं है तो हम इसे सिर्फ चार पार्ट में डिवाइड करेंगे। आप चाहें तो ज़्यादा पार्ट में भी डिवाइड करके छोटा-छोटा भी बेल सकते हैं, अपनी सुविधा अनुसार इसे बेल सकते हैं। फिर इसे थोड़ा सा सूखा आटा लगा के और इसे काफ़ी पतला बेलेंगे। बेलने में बिल्कुल भी दिक्कत नहीं होगी। थोड़ा सा सूखा आटा लगा के आप बेल सकते हैं। अगर आपको लगे बेलने में दिक्कत हो रही है तो आप तेल लगा के पॉलीथीन में भी बेल सकते हैं। जैसे आप साधारण रोटियां बनाते हैं वैसे ये आसानी से बन जाती हैं, बेलने में बिल्कुल भी दिक्कत नहीं होती है। बस थोड़ा सा सूखा आटा लगाते हुए इसे बेलें। आप इसके किनारे देख सकते हैं काफ़ी पतला है, लेकिन इसे हम थोड़ा सा और पतला करेंगे ताकि नाचोस हमारे काफ़ी crispy हों। ये देखिए, हम इसे और थोड़ी सी बड़ी करेंगे रोटी को। इसी तरह आप भी घुमा घुमा कर बेलें। आप देख सकते हैं काफ़ी पतली और अच्छी रोटी बन गई है। अब हम इसे ट्रायंगल पीसेस में काटेंगे। तो चलिए इसके लिए पहले नाइफ़ ले लेते हैं, उससे हम इसके चौकोर पीस करेंगे। इस तरह से चारों तरह से हम इसे कट लगा लेंगे और इसका ये चौकोर पीस हो गया। अब हम इसकी पट्टियाँ काटेंगे। इस तरह इसमें तीन पट्टियाँ बनेंगी, तो हम इसमें तीन पट्टियाँ काट लेते हैं और इसके ट्रायंगल पीसेस करेंगे। इस तरह ट्रायंगल पीसेस करेंगे और ये बहुत ही आसानी से बन जाती है।
आप चाहें तो पट्टियों को अलग करके भी उसके पीसेस निकाल सकते हैं। ये पट्टी को हम हटा लेते हैं और ये देखिए, इस तरह से अलग-अलग पीसेस भी हम कर सकते हैं। जैसे भी आपको सुविधा लगे आप वैसे ही पट्टियों को काटें और उसे हम एक प्लेट में निकालते जाएंगे। सावधानी से हम निकालेंगे, एक साथ रखने पे चिपक जाएंगी तो हमें थोड़ा सा अलग-अलग रखना है। और अब हम दूसरी लोइयों को भी लेके बड़ी सी रोटी बेल लेंगे और उसके भी ट्रायंगल पीसेस काट लेंगे। ये देखिए, हमने बड़ी सी रोटी बना ली है और काफ़ी पतली रोटी है। तो अब हम इसके भी पीसेस करेंगे। तो इसे हम दूसरे तरीके से बनाते हैं। आप देख सकते हैं ये रोटी भी काफ़ी पतली बन गई है। इसके लिए हम क्या करेंगे, जो हमारे पास केक टिन होता है स्क्वायर, उसे हम रख लेंगे और नाइफ़ से कट करेंगे, जो कि बहुत जल्दी हो गया और एक बराबर हो गया। तो इस तरह काट के भी हम नाइफ़ से फिर इसमें इस तरह ट्रायंगल बना सकते हैं। ये देखिए, बहुत ही आसानी से बन गया। तो आप ऐसे भी कर सकते हैं। ये देखिए, इसके ट्रायंगल काफ़ी अच्छे बने हैं। तो इस तरह भी आप बना सकते हैं। दोस्तों, दूसरा तरीका ये है कि हम छोटी-छोटी रोटियां बनाएं। इस तरह से इसकी छोटी रोटी बनाएंगे, बहुत बड़ी नहीं बनाएंगे। हम लोई को छोटा ही लेंगे और इस तरह से एक साथ काट देंगे। ये देखिए, एक साथ इजीली कट गया। देखिए, बहुत ही आसानी से कट गया। और इस तरह से भी हम बना सकते हैं। कढ़ाई को गरम करेंगे और अपने मनपसंद का कुकिंग ऑयल डाल दीजिए। और दोस्तों, हमने इसे प्रिक नहीं किया था, तो पहले हम इसे प्रिक कर लेंगे। इस तरह से देखिए, कांटे से जितने हमने ट्रायंगल बनाए हैं उसे प्रिक कर लेंगे। कढ़ाई हमारी गर्म है तो हम कढ़ाई में एक एक करके डाल देंगे। पहले फ्लेम को हमें हाई रखना है, उसके बाद मीडियम टू लो फ्लेम को रखना है। एक तरफ का हो जाएगा तब हम दूसरी तरफ इसे पलट देंगे और फ्लेम को बिल्कुल भी हाई नहीं करेंगे, मीडियम ही रहेगा या फिर लो फ्लेम रहेगा। दोस्तों, इसे बना के आप महीनों स्टोर कर सकते हैं, ये ख़राब नहीं होती है। अगर आपने इसे ज़्यादा दिन रख दिया है तो वापस इसे आप एक बार फ्राई कर सकते हैं। ये वैसे की वैसी हो जाएगी। इसे आप कभी भी बना के खा सकते हैं या फिर स्टोर करके ही रख लें। स्टोर करके रखने से क्या होगा, आप फ्री नहीं हैं और बच्चों को चाहिए तो आप कभी भी निकाल के आप बच्चों को दे सकते हैं। बच्चे और बड़े दोनों ही इसका मज़ा ले सकते हैं। ये काफ़ी crispy और tasty भी हो सकती है। आप इसे किसी डिप के साथ खा सकते हैं, किसी चटनी के साथ भी खा सकते हैं, या आप इसे ऐसे भी खा सकते हैं। यह बहुत tasty लगती है।
नाचोस को हमने कढ़ाई से निकाल लिया है। बाकी बैचेस को भी हम इसी तरह डाल के फ्राई कर लेंगे। थोड़ा फ्राई करने में इसे टाइम लगता है क्योंकि स्लो फ्लेम पे ही इसे फ्राई करना है, नहीं तो ये सॉफ्ट रह जाएंगे, crispy नहीं होंगे। तो हमें इसे पेशेंस के साथ फ्राई करना है। इसमें आप ऊपर से चाहें तो चाट मसाला, नींबू डाल सकते हैं, प्याज भी डाल के खा सकते हैं, लेकिन मैं इसमें सिर्फ चाट मसाला डाल रही हूँ और इसे अच्छी तरह से मिला लेंगे। आपको आवाज़ से समझ में आ रहा होगा ये कितना crunchy बना है। तो अब हम इसकी प्लेटिंग कर लेते हैं। आप इसे किसी भी डिप के साथ खा सकते हैं। अच्छा लगे तो कमेंट में ज़रूर बताइएगा। Thanks for watching.